गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स याइस बेटा आज हम करेंगे हमारे लैसन नमबर फिफ्टीन के क्वेशन आंसर जो हमने किये थे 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 आज हम नमबर फोर से स्टाट करेंगे तो देखी क्या है राइट अशोर्ट नोट ओन असाइकलोन अन स्टॉम ठीक है और फिफ्ट्रोई बिलिंग को अप्लूटी को अप्लूट्ट्स एंड ओसो कॉसी और हुजिज से क्या होता है बिलिंग स्टूई हो जाती है प्लाइंट जड़ों से उकहर जाते है देनकी वजह से काफी ज़्यादा लdenumm लोगों की जाने जाती है और उनकी property का भी क्या होता है नुकसान हो जाता है आगे देखिए storm क्या होता है बेटा तुफान क्या होता है storms are winds ये क्या होती है हवाई होती है blowing at a high speed काफी तेज स्पीड से क्या होती है हवा चलती है they can destroy houses ये घर को destroy कर देती है huts जोपणियों को destroy कर देती है and blow away roof of houses और घरों की छतों को क्या कर जाती है अपने साथ उड़ा कर ले जाती है ठीक है अब next question देखिए question number 5 what kind of help do we get after a natural calamity strikes को ये बताने कि किस तरह की help जो होती है natural calamity के बाद लोगों को दी जाती है तो देखिए answer during a natural disaster natural disaster के time people who suffer जो लोग सफर करते हैं जो victims होते हैं needs help उन्हें क्या चाहिए help चाहिए they have to provide it with the proper medical help उन्हें एक proper medical help चाहिए ठीक है and food चाहिए उन्हे cloths चाहिए blankets चाहिए drinking water and shelter चाहिए अलग लग तरह की help होती है जिनकी उनको क्या होती है जरूरत होती है तो ये question answers आप अपनी fair notebook के अंदर write करेंगे और इसको क्या करेंगे learn करेंगे ठीक है thank you